आप सबी को हार्दिक सुपकामना है इसी उपलक्ष में आज का जो टुटोरियल है वो मैंने रखा है राजी मुवी का बहुत ही खुबसूरत सौंग ए वतन वतन मेरे आबाद रहे दूँ तो आएए इस सौंग को मैं सीशार प्रूट पर निकाल रहा हूँ और इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि एक ही जगा पे नी कोमल लगता है अंत्रा में और मौतीवर कभी इसमें यूज है बाती सौंग बहुत ही सिंपल है एक मुखड़ा और एक अंत्रा आप प्रैक्टिस कीजिए विदिन वन डे अगर आपको सारे गमा क्लियर है तो आप एक दिन में इस गाने को आराम से बजा सकते हैं आईए दोस्तों शुरुआत करते हैं इसकी मुखड़े से ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तूं ए वतन वतन मेरे सारे रेगा ए वतन इसमें वतन मेरे में गा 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 चार बार आएगा ठीक है अब है आबाद रहे तू गगामा रहे तू मैं आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रैक्टिस की ज़रत है इसमें क्या है कि या तो आप सिंपल बजाएंगे तो गगामा धादापा ठीक है लेकिन एक्स्ट्रा में क्या आई है धा के बाद धनी नहा है धा धनी नहा का इसमें गमा के अर्बाद रहे तू को आपने धा उसके बाद धनी नहा फिर पड़ापा देखिए आबाद रहे तू कैसे बजाता है ठीक है थोड़ा से खूपसूरती आ जाएगा और कुछ नहीं है पट पहले प्ले बजाएगे उस पार धनी दा और पड़ापा को एड़ कर भीजिए नेक्स लाइन इस मैं जहां रहूं जहां मैं याद रहे तू अभी आपने कहे अभी आप नॉर्मल इसको मद्य सब्तक में चलते हैं अब एक स्वर इसमें हायर अप्टेव कर लग जाएगा साथ मैं जहां गपसा निपा पहले है आप साथ चले गए फिर वापस आगए गवसे आप पहले है पहले पह फिर साथ अगे अगले सकतक के साथ पिर निपा वापस आगए जब फिर वापस आएके धा मामा मौती विर लग जिया थी ठीक है मैं जहां रहूं जहां मैं याद रहे तू गपसानी पधा मामा याद रहे तू के लिए रेमा पधा पधा याद रहे तू इसको भी आ गमक दे सकते हैं पूरा से लिए ठीक है दोस्तों इसके बाद आल्मुस्ट मुखड़ा आपका कंप्रिक्ट हो गया दो लाइने और है ए वतन मेरे वतन ए वतन मेरे वतन सादेरिगा मेरे वतन गमाद पधपा सादेरिगा मेरे वतन मेरे वतन मेरे वतन ये चार वर हो गया इसके साथ ही मुखड़ा कंप्रिक्ट अंत्रा बढ़ते हैं अंत्रा में आपने ध्यान ये देना है नीकोमल लगेगा एक सेकेंडली अंत्रा में जो भी लाइन है वो कोरस के साथ जब गाई जाती है तो उसमें थोड़ा सा एक स्वर उपर या दो स्वर उपर आप दाते तो थोड़ा सा वेरिशन ठीक है तो आपने ध्यान अपने है जैसे फर्स्ट लाइन है तुही मेरी मंजिल पैचान तुझी से तुही गमा दा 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 पाकर काण है नहीं भी लगाएंगे तो चलेगा ठीक है पैचान ठप प नी नी धा नी को मले ते चान तुझी से यहीं पे थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा प्रेट्किस की ज़र पड़ेगी उसके बाद उसके बाद जब कोरस में यह सौंग है तो थोड़ा सा इसको पहले गमा से था तुही मेरी मंजिल अभी आपको क्या है कि यह एक फ़र उपर चला जाएगा देखा आपने यह जब कोरस के साथ होगा तो थोड़ा सा हाई उसमें आ गया देखिए बोल किस तरह से हैं तुही मेरी मंजिल पनी एक साथ आएगा नी नी धानी नी तुही मेरी मंजिल होगी अब है पहचान तुझी से पहचान आएगा पह रे सानीधा पह रे सानीधा पहचान रे maior आइखिए पह है पह पहह के लिए आप रे सानीधा करें पहचान तुझी से पहचान तुझी से अब नौ वी मूँव ओन तु थर्ड लाइन ओफ अन्टरा अभी पिछली लाइन में जो कोरश था वो थोड़ा सा उपर लेके गया सॉंग को तो अभी जो में लाइन है वो देखे और हाई हो जाएगी सी स्केल की फ्लूट है थोड़ा सा आपको आवाज में थोड़ा सा डिस्टिमिंस आएगा पर बेर विद इट और ट्राइट टू लर्न दा नोट्स नोट्स आप पकड़िये और प्रैक्टिस करने के लिए आप इसको पेस फ्लूट में बजा सकते हैं क्या था ये पहुचू मैं जहां भी मेरी बुनियाद रहे तूँ इतने उपर तक जाये और अब कोरस का काम है कि इसको फिर नीचे लेके आएगा नेक्स्ट ठीक है अब कोरस में आईए अचा स्वारी परेस के स्वार देख लेते क्या था जो में लाइन है सेके लाइन पहुचू मैं पहुचू मैं पहुचू गपपरे रे इस तार सब्दक उपर चला गया तेरे रेसा मैं जहां भी मेरी बुनियाद रहे तू मेरी बुनियाद रहे तू ठीक है ठीक है दोस्तों मेरी बुनियाद रहे तू में क्या होगा सारे रे गरे साधा रे रे सासा ठीक है बहुत हाई पहुच गया था मेरी बुनियाद रहे तू मेरी बुनियाद रहे तू मेरी बुनियाद रहे तू मेरी बुनियाद रहे तू भी बुनियाद रहे पहाई रहे तू